गुड मॉर्निंग सेवेंथ क्लास आज हम अपना नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं। चैप्टर का नाम है डेसिमल्स चैप्टर नंबर थ्री तो सबसे पहले डेसिमल्स होता क्या है, हम उस पर फोकस करेंगे। तो डेसिमल क्या होता है? अगर मैं कोई एक नंबर लिखती हूँ, ठीक है, कोई भी चीज़ जो इस तरीके से होती है, जैसे seven point two okay eight point nine four nine point eight six अगर आपने ऑब्ज़र्व किया होगा तो मैं आगे वाले नंबर को तो पूरा पूरा पढ़ रही हूँ। एक और आप ऑब्ज़र्व करना और फिर डिफरेंस बताना कि क्या है, ठीक है? Eighty seven point six two one thousand twenty four point eight four अगर आपने ध्यान से इसको सुना हो, जो भी मैं बोल रही हूँ तो आपने ऑब्ज़र्व किया होगा जो पॉइंट से पहले वाला पार्ट है सपोज़ ये पॉइंट से पहले वाला पार्ट है तो इसको मैं नॉर्मल जैसे हम बोलते हैं एटी सेवन बोल रही हूँ, लेकिन पॉइंट के बाद जो भी नंबर आ रहे हैं, उसको मैं पॉइंट सिक्सटी टू नहीं बोल रही हूँ, मैं कैसे उसको स्पेल कर रही हूँ? सिक्स टू राइट इसको मैंने क्या पढ़ा? One thousand twenty four point eight four ठीक है? तो ये जो, ये चीज़ है, ये पॉइंट इस पॉइंट को ही हम क्या कहते हैं? डेसिमल कहते हैं। क्या कहते हैं? डेसिमल। ओके? अब जो भी डेसिमल होता है, उसमें दो पार्ट होते हैं। सपोज़ अगर मैंने लिखा 8.94 तो जो फ़र्स्ट पार्ट होता है, जो कि पॉइंट से पहले है मतलब लेफ़्ट हैंड साइड में है, वो हमारा होल नंबर वाला पार्ट होता है। कौन सा पार्ट होता है? होल नंबर वाला पार्ट, होल नंबर पार्ट। और जो पॉइंट से बाद है मतलब राइट हैंड साइड में है, ये नाइन फोर, ये हमारा क्या है? ये हमारा डेसिमल पार्ट है। ठीक है? अब इसको सेपरेट कौन करता है? ये पॉइंट। और इस पॉइंट को हम क्या कहते हैं? डेसिमल। ठीक है? एक दो क्वेश्चंस और करते हैं, पता लगाते हैं कैसे होगा। जैसे मैंने लिखा seventeen point nine two eight तो इसमें होल पार्ट कौन सा है? पॉइंट से पहले वाला पार्ट तो ये हमारा क्या हो गया? होल नंबर पार्ट। और ये हमारा क्या है? जो पॉइंट मैंने लगाया ये हमारा है डेसिमल। और नाइन टू एट जो कि राइट हैंड साइड में है और डेसिमल के बाद आया है, वो कौन सा पार्ट होता है? वो होता है डेसिमल पार्ट। ठीक है? अब कुछ ऐसे, अभी हमने फ्रैक्शन पढ़े थे, फ्रैक्शन क्या होते हैं? जिसमें एक न्यूमरेटर होता है और एक डिनोमिनेटर होता है। ये फ्रैक्शंस होते थे, राइट? अगर मैं पूछूँ ये कौन सा फ्रैक्शन है, प्रॉपर फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, मिक्स फ्रैक्शन है, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन है, कौन सा फ्रैक्शन है, तो हमारे आपके अकॉर्डिंग ये कौन सा फ्रैक्शन है जो हमने पढ़ा था? यस, ये कौन सा फ्रैक्शन है? ये प्रॉपर फ्रैक्शन है। ओके, तो अब क्या होता है, अगर किसी भी अगर न्यूमरेटर कुछ भी हो और अगर डिनोमिनेटर क्या हो, टेन हो, टेन हो, हंड्रेड हो या थाउजेंड हो, ठीक है, मैंने क्या बोला, डिनोमिनेटर अगर इन तीनों में से कोई भी हो, ठीक है, तो उसको हम क्या कहते हैं, डेसिमल फ्रैक्शन कहते हैं। क्या कहते हैं, डेसिमल फ्रैक्शंस। जैसे कि forty eight, forty eight by thousand, तो ये क्या हो गया, decimal fraction. Two by ten क्या हो गया, डेसिमल फ्रैक्शन। ओके, अगर मैं लिखूं एटी एट बाय हंड्रेड, तो ये भी क्या हो जाएगा, डेसिमल फ्रैक्शन। तो अभी हमने क्या पढ़ा, डेसिमल क्या होता है, पॉइंट, ठीक है, जो दो, हर जो डेसिमल होता है उसके दो पार्ट होते हैं, ठीक है। अब जो लेफ्ट हैंड साइड का पार्ट होता है वो होल नंबर पार्ट होता है, और जो राइट हैंड साइड मतलब पॉइंट के बाद जो पार्ट होता है राइट हैंड साइड में, उसे हम डेसिमल पार्ट कहते हैं, और जो पॉइंट होता है उसको हम डेसिमल कहते हैं, ठीक है। उसी तरीके से हमने पढ़ा कि अगर किसी भी फ्रैक्शन का जो डिनोमिनेटर है वो टेन, हंड्रेड या थाउजेंड हो, तो हम ऐसे फ्रैक्शंस को कौन से फ्रैक्शंस कहते हैं, डेसिमल फ्रैक्शंस, ठीक है। अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है कि how we read decimal fractions, मतलब हम डेसिमल फ्रैक्शंस को किस तरीके से, मतलब how we read decimals, हम डेसिमल्स को किस तरीके से रीड करते हैं, ठीक है। तो how we read decimal, suppose मैंने लिखा इस तरीके से और मैंने एक और लिखा, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या बोलूँगी, ये मेरा होल नंबर पार्ट है, इसको मैं पूरा पूरा रीड करूँगी, तो क्या हो जाएगा नाइन, इसको क्या बोलेंगे पॉइंट, और जो पॉइंट के बाद मतलब डेसिमल के बाद जो भी नंबर्स होंगे उनको हम सेपरेटली रीड करेंगे। तो नाइन पॉइंट टू फोर, इस वाले को कैसे रीड करेंगे, होल नंबर से, ये होल नंबर वाला पार्ट है पॉइंट से पहले, तो उसको हम पूरा पूरा रीड करेंगे। क्या नंबर हो गया ये, अगर इसको बोलूँ तो एटीन, राइट। पॉइंट के बाद हम क्या करेंगे, हर नंबर को सेपरेटली रीड करेंगे, तो क्या हो जाएगा eighteen point two six four. अब एक और नंबर लेते हैं, ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे one hundred eight point nine eight. I guess अब आपको डेसिमल रीड करना आ गया होगा। तो नेक्स्ट हम चलते हैं कि डेसिमल जो होते हैं बेसिकली दो टाइप के होते हैं। <clears throat> अगर हम उनको कैटेगराइज करें, एक होते हैं लाइक डेसिमल्स और एक होते हैं अनलाइक डेसिमल्स, ठीक है। तो लाइक डेसिमल्स क्या होते हैं, लाइक डेसिमल्स वो होते हैं जिनमें same number of decimal places होते हैं। क्या, जिनमें same number of decimal places होते हैं, जैसे कि two point four, eight point six, nine point eight, या एक और एग्जाम्पल लेते हैं seven point twenty seven point eight four, nine point eight six, sixty nine, six ninety point zero two, ठीक है। अगर आप इसको ध्यान से देखो तो डेसिमल पार्ट क्या होता है, पॉइंट के बाद वाला पार्ट।
डेसिमल पॉइंट डेसिमल पार्ट कौन सा होता है? पॉइंट के बाद वाला पार्ट, ठीक है? मतलब जो राइट हैंड साइड में। तो अब देखो डेसिमल पार्ट कितना है? वन, यहाँ भी वन, यहाँ भी वन, ठीक है? अगर मैं इसके आगे इस तरीके से ले लूँ ट्वेंटी फोर पॉइंट सिक्स, तो इसके पास भी क्या है? एक ही पॉइंट है, ठीक है? डेसिमल के बाद एक ही नंबर आ रहा है, तो इसका मतलब ये क्या हो गया? लाइक डेसिमल। अब इधर देखो, यहाँ पे दो हैं, लेकिन हमें किसको वो करना है? हमें देखना है कि डेसिमल के बाद कितने नंबर आ रहे हैं। तो यहाँ पे भी कितने नंबर आ रहे हैं? दो। यहाँ पर भी कितने डेसिमल के बाद आ रहे हैं नंबर? दो। तो ये क्या हो गए? लाइक डेसिमल। अब अनलाइक डेसिमल क्या हो गए? अनलाइक डेसिमल हो गए जिनमें डेसिमल पार्ट क्या है? अलग अलग है। जैसे हम लिखें वन पॉइंट फोर एट, नेक्स्ट मैंने लिखा zero point six three two, next मैंने लिखा one eighteen point six three two four, ठीक है। तो ये देखो डेसिमल के बाद क्या है, यहाँ पर दो पार्ट, दो नंबर हैं, फिर यहाँ पे कितने नंबर हैं? तीन नंबर हैं, यहाँ पे कितने नंबर हैं? चार नंबर हैं। तो इसका मतलब ये क्या हो गया? अनलाइक फ्रैक्शन। तो लाइक डेसिमल, सॉरी, ये हो गए अनलाइक डेसिमल्स। लाइक डेसिमल क्या हुए? ऐसे डेसिमल्स जिसमें जो डेसिमल पार्ट है वो क्या है? सेम है, one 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 one. Next वाले को देखें तो इसमें टू टू टू, ठीक है। अनलाइक डेसिमल्स क्या होते हैं? जिनमें जो डेसिमल पार्ट होता है उसकी जो डिजिट्स होती हैं, ठीक है, या जिनके नंबर जो होते हैं वो अलग अलग होते हैं। जैसे इसमें दो हैं, वन टू, इसमें कितने हैं? वन टू थ्री, इसमें कितने हैं? वन टू थ्री फोर, ठीक है। तो लाइक डेसिमल जिसमें डेसिमल पार्ट का जो नंबर होता है वो सेम होता है, सेम ही डिजिट आ रही है, एक डिजिट एक डिजिट एक डिजिट एक डिजिट, दो, लेकिन यहाँ पे क्या है? दो तीन चार, इस तरीके से डिजिट आ रही है, तो वो क्या हो गया? अनलाइक डेसिमल्स हो गया, ठीक है। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी एक्सरसाइज जो कि है 3.1। तो क्वेश्चन नंबर वन हमेशा हम तब करेंगे जब हम पूरी एक्सरसाइज कंप्लीट कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि तब हमें अच्छे से समझ में आ जाता है। तो जब हम उसको करेंगे तो हम ईजिली इन क्वेश्चंस को अपने आप कर सकते हैं। तो हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर टू से। क्या लिखा है? सेपरेट, सेपरेट का मतलब अलग अलग करना है, the whole number part and the decimal part of the following. कितना ईजी है ये। तो हमें क्या करना है? सेपरेट करना है। क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, उसका फर्स्ट पार्ट ले रहे हैं twenty one point two five zero. क्या बोला है? होल नंबर पार्ट अलग सेपरेट करो और डेसिमल पार्ट अलग सेपरेट करो। होल नंबर पार्ट कौन सा है? पॉइंट से पहले, तो हम लिखेंगे सबसे पहले होल नंबर पार्ट। तो होल नंबर पार्ट क्या हो गया हमारा? ट्वेंटी वन, ओके। अब डेसिमल पार्ट कौन सा हो जाएगा बेटा? तो डेसिमल पार्ट के लिए हम लिखेंगे decimal part is equal to कितना हो जाएगा? टू फाइव ज़ीरो।
ठीक है? इजी है। तो इसके आप जितने भी क्वेश्चंस हैं थर्ड सॉरी सेकेंड थर्ड और फोर्थ ये आपका होमवर्क है। नेक्स्ट देखो convert the following unlike decimals into like decimals कह रहा है कि ये जो भी अनलाइक डेसिमल अनलाइक डेसिमल क्या थे? जिनका डेसिमल पार्ट सेम नहीं है। देखो यहाँ पे वन है, यहाँ पे टू है पॉइंट के बाद नंबर्स यहाँ पे कितना है? थ्री है और यहाँ पे कितना है? टू है। तो ऐसे को हमें क्या करना है? लाइक डेसिमल में कन्वर्ट करना है। मतलब पॉइंट के बाद क्या आना चाहिए? सबके सेम डेसिमल नंबर्स आने चाहिए। मतलब यहाँ पर भी सबसे ज़्यादा देखो यहाँ पे कितना है? वन यहाँ पे भी टू यहाँ पे थ्री और टू तो इसका मतलब सबसे ज़्यादा किसके पास है? इसके पास है डेसिमल के बाद नंबर वन टू थ्री तो अब हमें इसको इसको और इसको क्या बनाना है? सेम बनाना है। मतलब सबके डेसिमल के बाद सेम नंबर होने चाहिए। ठीक है? मतलब कितने कितने होने चाहिए? थ्री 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 अब ऐसे हम किस तरीके से इस क्वेश्चन को करेंगे? उसको आप देखो। तो हम कर रहे हैं बच्चे क्वेश्चन नंबर थ्री का फ़र्स्ट पार्ट ठीक है? तो मैंने लिखा sixty three point five next मैंने लिखा two six five two hundred sixty five point two five next मैंने लिखा five point zero four three next one twenty two point zero seven अब हमें क्या करना है? सबसे पहले हमें ये फाइंड आउट करना है कि डेसिमल के बाद ऐसा कौन सा नंबर है जिसमें ज़्यादा डिजिट्स आ रही हैं। तो इसमें तो वन आ रही है डेसिमल के बाद, इसमें कितनी है वन टू इसमें कितनी है वन टू थ्री और इसमें वन टू सबसे ज़्यादा डिजिट किसके पास है? इसके पास। इसका मतलब हम हर किसी को अब क्या करेंगे? डेसिमल के बाद थ्री डिजिट नंबर बनाएँगे। अब देखो कैसे बनेगा। सिक्सटी थ्री पॉइंट फाइव इसके बाद हमें कितने नंबर और चाहिए? दो तो हम क्या लगा देंगे? दो zero. Easy next two sixty five point two five एक और चाहिए तो हम लगा देंगे zero. Next five point zero four three को तो कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी क्या है हाईएस्ट नंबर ऑफ़ डिजिट्स हैं उसमें डेसिमल पार्ट में, ठीक है? नेक्स्ट आ जाओ one twenty two point zero seven अब क्या करेंगे, इसमें भी एक ज़ीरो लगा देंगे। अब देखो, सारे के सारे क्या तुम्हारे लाइक डेसिमल बन गए? यस क्योंकि यहाँ पे देखो डेसिमल के बाद वन टू थ्री नेक्स्ट देखो डेसिमल के बाद one two three one two three one two three easy है बहुत, ठीक है? इसलिए अब आप क्या करोगे, इसका नेक्स्ट पार्ट है आपका होमवर्क ठीक है? अब नेक्स्ट क्वेश्चन जो हम करेंगे वो है question number four convert the following fractions into decimal fractions तो अब हमें क्या बनाना है? डेसिमल फ्रैक्शंस में इनको कन्वर्ट करना है, ठीक है? तो हम कैसे करेंगे? क्वेश्चन फोर का first part convert the following fraction into decimal fractions ठीक है? तो अब हम क्या करेंगे? हमारा नंबर है फोर बाय फाइव तो हम डेसिमल में कैसे कन्वर्ट करते हैं? फाइव हमारा डिनोमिनेटर है तो वो बाहर रहेगा, फोर हमारा न्यूमरेटर है तो वो अंदर रहेगा। हम्म, ठीक है? अब क्या फाइव से फोर डिवाइड होगा? नहीं होगा। तो हम क्या लगाएँगे? ज़ीरो पॉइंट लगाएँगे। क्या लगाएँगे? पॉइंट। जब भी हम यहाँ पर एक पॉइंट लगाएँगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? ज़ीरो आ जाएगा। अब ये जा सकता है? यस। कितने टाइम्स जाएगा? फाइव एट जा फोर्टी। ओके, तो ये हमारा, ये क्या बन गया हमारा? ये हमारा डेसिमल बन गया। जब हमने फाइव से फोर को डिवाइड किया then we got zero point eight. अगर क्वेश्चन में लिखा होता convert the following fraction into decimals only, तो हम अपना आंसर यहीं पे करके छोड़ देंगे, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है? Convert the following fraction into decimal fractions. हमने क्या पढ़ा था? डेसिमल फ्रैक्शंस क्या होते हैं? जिनका डिनोमिनेटर या तो टेन हो, हंड्रेड हो या थाउजेंड हो। तो अब इसको हम कैसे कन्वर्ट करेंगे? देखो जीरो पॉइंट एट ये हटाएँगे, पॉइंट हटाएँगे, ठीक है, वन लिखेंगे। पॉइंट के बाद बेटा कितना नंबर है? वन, तो हम जीरो लगा देंगे। तो अब नंबर क्या बन जाएगा? एट बाय टेन। तो this is our decimal fraction, ठीक है। अगर सिर्फ डेसिमल बोलेगा क्वेश्चन में तो हम यहाँ पे करके छोड़ देंगे, लेकिन अगर डेसिमल फ्रैक्शन बोल रहा है तो आंसर हमारा ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, एक मिक्स फ्रैक्शन लेते हैं, ठीक है, ये वाला सेकंड वाला आप होमवर्क करोगे क्योंकि इसी की तरह होगा, ठीक है। तो थर्ड वाला ले लेते हैं। थर्ड वाला क्वेश्चन है वन सेवन बाय एट, ठीक है। सबसे पहले बेटा जी मिक्स फ्रैक्शन है तो हम क्या करेंगे? इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। कैसे करेंगे? एट वन जा एट, एट में सेवन प्लस करा कितना हो जाएगा बच्चे? Fifteen by eight. Next step क्या करना है? अब हमें इसे कन्वर्ट करना है। <clears throat> तो हमने एट यहाँ लिखा और फिफ्टीन अंदर, क्योंकि जो भी न्यूमरेटर होता है उसको हम डिवाइडेंड की तरह यूज करते हैं और जो हमारा क्या होता है डिनोमिनेटर उसको हम डिवीजर की तरह यूज करते हैं, ठीक है। अब हम इसको करेंगे एट वन जा एट, फिफ्टीन में से एट गया कितना आ जाएगा बेटा? सेवन आ जाएगा, ठीक है। हमें तो डेसिमल फ्रैक्शन लाना है तो ऐसे तो नहीं होगा, तो हम क्या लगाएंगे? पॉइंट लगाएंगे। जब हम इसमें पॉइंट लगाएंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? एक जीरो आ जाएगा। अब क्या एट की टेबल में सेवेंटी जाता है? तो हम करेंगे एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, एट फोर जा थर्टी टू, एट फाइव जा फोर्टी, एट सिक्स जा फोर्टी एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, एट एट जा सिक्सटी फोर, एट नाइन जा सेवेंटी टू। सेवेंटी टू बड़ा है तो हम क्या करेंगे? एट एट जा सिक्सटी फोर। अब टेन में से फोर गया कितना आ गया बेटा? सिक्स। अब हम एक बार जब पॉइंट लगा चुके हैं तो हमारे पास अब क्या है, हम जीरो पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने इसमें जीरो पुट करा, क्या अब ये जाएगा? तो हम क्या करेंगे? एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, टेन में से सिक्स गया, गया बेटा कितना आ गया? फोर, ठीक है। फिर हम एक जीरो पुट कर देते हैं तो एट फाइव जा फोर्टी।
ठीक है? हमारा आंसर क्या हो गया? One point eight seven five. तो हमने लिखा one point eight seven five. यहाँ तक हम आंसर तब छोड़ेंगे जब हमारे क्वेश्चन में लिखा होगा convert the following fraction into decimal. तो ये डेसिमल हो गया, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है? डेसिमल फ्रैक्शन। तो डेसिमल फ्रैक्शन में कैसे कन्वर्ट करेंगे बच्चे? पहले नंबर लिख लो one point eight seven five, ठीक है? सबसे पहले इस पॉइंट को जब हम हटाएँगे, हटा दिया, ठीक है, तो हम यहाँ पे पहले क्या लिखेंगे? वन। अब एक बात बताओ कितनी डिजिट है इसके बाद? वन पॉइंट के बाद वन टू थ्री, तो हम उतने ज़ीरो जो होंगे वो पुट कर देंगे। अब हमारा नंबर क्या हो जाएगा? क्योंकि पॉइंट तो हमने हटा दिया है, तो नंबर बन गया one eight seven five divided by thousand, ठीक है। तो ये हमारा आंसर है क्या? डेसिमल फ्रैक्शंस, ठीक है। हमने पढ़ा था डेसिमल फ्रैक्शंस वो होते हैं जिनका डिनोमिनेटर टेन, हंड्रेड या थाउजेंड होता है, ठीक है। इजी। इसी तरीके से आप क्वेश्चन नंबर फोर होमवर्क करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं convert the following decimal fraction into simplest form. अब क्वेश्चन नंबर फाइव का हम फर्स्ट पार्ट लेते हैं। इसमें क्या करा है, आपको डेसिमल दिया हुआ है और उसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो टू पॉइंट सेवन फाइव है। सिंपलेस्ट फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे देखो, सबसे पहले जो नंबर दिया है उसको लिख लो टू पॉइंट सेवन फाइव, ठीक है। नीचे अब हमें डेनोमिनेटर क्रिएट करना है, ठीक है। तो अब हमने इसको क्या करा, पॉइंट हटाएँगे, ठीक है। पहले क्या लिखेंगे, वन, पॉइंट के बाद कितने नंबर हैं, वन टू, तो कितने जीरो आ जाएँगे, वन टू। अब नंबर क्या हो गया हमारा, two hundred seventy five by hundred. Simplest form का मतलब होता है अब हमें कुछ इस फॉर्म में लाना है कि इसके बाद ये दोनों एक भी दूसरे से कैंसिल ना हो, मतलब इन दोनों का जो कॉमन फैक्टर हो वो सिर्फ वन हो, वन के अलावा कोई और फैक्टर ना हो। तो अब हम कैसे करेंगे, फाइव से हम इसे कैंसिल करेंगे, फाइव टू जा टेन और जीरो, तो ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड। अब करेंगे फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो फिर आ जाएगा फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। अभी भी ये कटेगा फाइव से, राइट। तो हम करेंगे फाइव फोर जा ट्वेंटी और फाइव वन जा फाइव, फाइव वन जा फाइव। तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा, ऊपर क्या बचा है इलेवन और डिनोमिनेटर क्या है फोर। तो हमारा ये जो ये सिंपलेस्ट फॉर्म है, सिंपलेस्ट फॉर्म क्यों है, क्योंकि अब ये दोनों एक दूसरे से नहीं कैंसिल होंगे, तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म है क्योंकि अब इन दोनों का जो कॉमन फैक्टर है वो क्या है, वन है, ठीक है। एक और देख लीजिए, जीरो पॉइंट सिक्स फोर या जीरो पॉइंट, चलो मैं बता ही देती हूँ जीरो पॉइंट सिक्स फोर वाला ताकि <coughs> इजी हो। जीरो पॉइंट सिक्स फोर क्या काम करना है बच्चे हमें, सबसे पहले नंबर लिख लेंगे जीरो पॉइंट सिक्स फोर, नीचे क्या लगाएँगे बच्चे, पहले वन लगाएँगे, उसके बाद यहाँ पे से पॉइंट हटाएँगे, पॉइंट हटा दिया, पॉइंट के बाद कितने नंबर हैं, वन टू, तो वन टू। अब हम कैसे लिखेंगे, पॉइंट तो हट गया, क्या बचा है हमारे पास, जीरो। देखो पॉइंट से पहले अगर जीरो है उसकी कोई वैल्यू नहीं है, तो हम ये जीरो भी हटा देंगे, क्या बच जाएगा हमारे पास, सिक्सटी फोर बाय हंड्रेड।
ठीक है, अब हम इसको काटेंगे तो ये हो जाएगा फोर, सिक्सटीन फोर जा सिक्सटी फोर और ट्वेंटी फाइव फोर जा हंड्रेड। क्या अब ये किसी और टेबल से कैंसिल होंगे? नहीं, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? सिक्सटीन बाई ट्वेंटी फाइव। ठीक है, तो आप जो भी पॉइंट रह गए इसमें थर्ड और थर्ड और फोर्थ आपका होमवर्क है और मैं अब आपकी जो क्लास है यहीं पे ओवर कर रही हूँ। ठीक है, ओके बाय।